नमस्कार आप देख रहे हैं जन्मत की पुकार दिल्ली के मुख्य मंत्री अर्वीन केजरिवाल और उप मुख्य मंत्री मनिश सिसद्य गुजरात में आगामी गुजरात विदानसभा चुनाव को लेकर पार्टी के प्रचार में जुटे हैं दो दिवसिय गुजरात दोरे के दोरान दोनों नेताओं ने सोंबार को एक सबा को संबोधित किया जिसमें आमादमी पार्टी के नेताओं ने गुजरात की जन्ता से नए वादे किये अर्विन केजरिवाल ने कहा कि अगर गुजरात में आमादमी पार्टी की सरकार बनती है तो हम लोग गुजरात के बच्चों के लिए अच्छी सिक्सा का इंतजाम करेंगे हम लोग आपके पूरे परिवार के लिए अच्छे और मुफ्त इलाज का भी इंतजाम करेंगे उन में बहुत इहंकार आ गया है। कांगरिस को वोट देंगे तो हम कांगरिस के अमेलेस को खरीद लेंगे हमें काम करने की क्या जरूरत है् आम आदमी पार्टी पिछले कई दिनों से जनता के सामने जनता के मुद्दूं के उपर चर्चा कर रही है हम एक positive campaign चला रहे हैं हम ये बता रहे हैं कि अगर हमारी सरकार बनेगी तो हम महंगाई से कैसे आपको छुटकारा दिलाएंगे बेरुजगारी से कैसे छुटकारा दिलाएंगे युवाओं के लिए क्या करेंगे महिलाओं के लिए क्या करेंगे किसानों के लिए क्या करेंगे आज हम लोग शिक्षा और स्वास्थे की गारंटी देने आए हैं गारंटी मतलब कि अगर हम काम ना करें तो हमें अगली बार वोट मत देना तो मैं बाद में बात करूँगा आज मेरे को बहुत खोशी है कि दुनिया के सबसे अच्छे शिक्षा मंत्री ये मैं नहीं कह रहा ये नियू यॉक टाइम्स ने बोला है अमरीका के सबसे बड़े अख़बार के फ्रंट पेज के उपर जहां पे दुनिया के राष्ट्रपती और प्रधान मंत्री दुनिया भर के राष्ट्रपती प्रधान मंत्री अपनी फोटो देखने के लिए तडपते हैं वो नियू यॉक टाइम्स के फ्रंट पेज पे मनिस सोधिया जी की फोटो छपी और उन्होंने कहा कि दुनिया के सबसे अच्छे शिक्षा मंत्री है आज मैं उनको साथ में लेके आया हूँ गुजरात के बच्चों का भविश्य हम कैसे बनाएंगे गुजरात के बच्चों को हम कैसे अच्छी शिक्षा देंगे पहले ये उस पे बात करेंगे फिर मैं आऊँगा बहुत बहुत धन्यवाद मानिय मुख्य मंत्री स्री अर्विंद केजरिवाल जी साथ ही कुछरात के आमाद्यू पार्टी की बहुत विश्वस्नी है महंती लीडर्शिप और मीडिया के सभी साथी जैसा कि हम सब जानते हैं कि भारत को विखसित देश बनने के लिए एक बहुत शांदार शिक्षा विवस्था की ज़रूरत है बिना शांदार विवस्था के हर बच्चे के लिए शांदार शिक्षा विवस्था के बिना भारत विखसित देश नहीं बन सकता भारत दुनिया में नंबर वन देश नहीं बन सकता मुझे बहुत खुशी है कि मानिये श्री अर्विंद केज रिवाल जी के नेत्रतुम में दिल्ली में एक शिक्षा क्रांती शुरू हुई और नेत्रतुम में और उनके मारक दर्शन में उनके विजन पर चलते हुए आज दिल्ली में दिल्ली के हर बच्चे के लिए फ्री शांदार विश्विश तरिय शिक्षा सुनिश्चित की गई है दिल्ली में पैदा होने वाले हर बच्चे के लिए आज शांदार शिक्षा उपलब्ध है दिल्ली के हर माबाप आज इस बास से संतुष्ट है कि हमारे बच्चे के लिए केजरिवाल जी ने शांदार स्कूल बनवा दिये हैं इसी तरह का काम अब पंजाब में बिशुरू हो गया है केजरिवाल जी के नितृत में उनके मार्गदर्शन में वहाँ भगवंत मांजी के नितृत में जो सरकार चल रही है वो पिछले पांच महीने के अंदर-अंदर इतनी तेजी से काम कर रही है शिक्षा पर कि आप देखिएगा बहुत जल्द वहाँ पे बहुत शांदार स्कूल देखने को मिलेंगे और वहाँ की रिज़र्ट देखने को मिलेंगे अच्छी शिक्षा आज गुजरात के भी हर बच्चे का हक है वो चाहे गाओं में रहता हो चाहे कस्बों में रहता हो शहरों में रहता हो वो सरकारी स्कूल में पढ़ता हो या प्राइवेट स्कूल में पढ़ता हो अच्छी से अच्छी शांदार शिक्षा आज गुजरात के वी हर बच्चे का हक है तो आज मैं मानी अरविंद केज़िवाल जी के नित्र तुमें आप सब के बीच आमादवी पार्टी की तरफ से गुजरात के हर एक परिवार को हर एक व्यक्ति को ये आश्वस्त करना चाहता हूं कि आज से हम सपना देखना शुरू कर दें कि हम अपने बच्चों के लिए गुजरात के एक एक बच्चे के लिए गुजरात में पैदा होने वाले हर एक बच्चे के लिए एक शांदार शिक्षा की विवस्था लागू करेंगे और वो शांदार शिक्षा की विवस्था गुजरात के गाउं देहाथ से लेके शहरों तक हर जगे लागू होगी सिर्फ ऐसा नहीं है कि शहर के कुछ स्कूलों को अच्छा करेंगे जैसा दिल्ली में हर स्कूल को किया है तो इसलिए आज मैं आपके बीच में अरविंद केजरिवाल जी की तरफ से केजरिवाल जी की शिक्ष्या गारंटी के रूप में गुजरात के सामने कहना चाहता हूं कि आप सब अरविंद केजरिवाल जी को मौका दें गुजरात के सभी पेरेंट्स जिनके बच्चे स्कूलों में पढ़ रहे हैं या वो सभी लोग साथ साथ जो चाहते हैं कि गुजरात का आधार मजबूत करने के लिए गुजरात को विक्सित आगे बढ़ाने के लिए हर बच्चे को शांदार शिक्षा मिलनी चाहिए आमादवी पार्टी की तरफ से केजरिवाल जी की तरफ से गारंटी है कि आमादवी पार्टी की सरकार बनने के बाद आमादवी पार्टी की सरकार बनने के बाद गुजरात के हर बच्चे के लिए फ्री और शांदार शिक्षा विवस्था गुजरात में दी जाएगी फ्री और शांदार शिक्षा विवस्था दूसरा गुजरात के हर सरकारी स्कूल को दिल्ली की तरह से इतना शांदार बनाया जाएगा जैसे की बड़े-बड़े private school होते हैं जैसे हमने दिल्ली में हर सरकारी school को उतना शांदार बनाया है और यहां के सभी विद्यालों में teachers की जो कमी है वो teachers की कमी तुरंत भरती करके दूर की जाएगी किसी भी school में teachers की कमी नहीं रहने दी जाएगी मैं खुद गुजरात के स्कूलों में गया था और मैंने देखा था कि teachers भी महीने महीने के contract पर हायर किये जाते हैं परमाने teachers हर स्कूल में पूरी भरती करके किया जाएगा और सबसे important बात private school में जिनके बच्चे पढ़ते हैं private school की दिल्ली में भी केजरिवाल जी की सरकार से पहले ये समस्या थी कि वहाँ fees बहुत मनमाने तरीके से बढ़ाते हैं और parents एक बार अपने बच्चों को दाखिला तो करा लेते हैं लेकिन उसके बाद उनके हाथों लुटने पर मजबूर होते हैं हमने दिल्ली में ये करके दिखाया है और गुजरात में भी ये करके दिखाएंगे केजरिवाल जी के नेतरतु में की private school में पढ़ने वाले बच्चों की fees किसी भी private school को नाजाईज रूप से नहीं बढ़ाने दी जाएगी तो इस से गुजरात के एक एक बच्चे को अच्छी शांदार फ्री शिक्षा की गारंटी मिलेगी आज केजरिवाल जी के तरफ से मैं आपके समक्षिय गारंटी रख रहा हूँ और मुझे पूरी उम्मीद है कि गुजरात के लोग अपने बच्चों की शिक्षा के लिए आने वाले पीडियों की शिक्षा के लिए केजरिवाल जी के इस गारंटी के अधार पर केजरिवाल जी को एक मौका जरूर देंगे धन्यवाद अब गुजरात में लगबग एक करोड बच्चे स्कूल जाते हैं उसमें 53-54 लाख बच्चे सरकारी स्कूलों में जाते हैं और 54 लाख के करीब बच्चे प्राइविट स्कूलों में जाते हैं दोनों के साथ धोखा होता है जो प्राइविट स्कूलों में जाते हैं उनकी फीस मनमानी बढ़ा देते हैं उनको जबरदस्ती करते हैं उनके साथ और जो सरकारी स्कूलों में जाते हैं सरकारी स्कूलों की हालत बहुत खराब है तो अभी जो मनीश जी ने अभी आपके सामने पूरा खाका रखा उससे गुजरात के इन एक करोड बच्चों का भविश्य सुधरेगा ये बहुत बड़ी बात है तभी गुजरात की तरक्की होगी और तभी देश की तरक्की होगी और ये जो आज स्कूलों की और शिक्षा विवस्था की बहुत बुरी हालत है ये भारती जंता पार्टी के 27 साल के कुशासन का नतीजा है इनको अगर एक मौका और दे दिया तो पांच साल और खराब करेंगे ये लोग अब मैं आपको स्वास्थ की गारंटी के उपर आता हूँ गुजरात के सरकारी अस्पतालों का सरकारी डिस्पेंसरी का बहुत जादा बुरा हाल है धीरे धीरे इस पूरे सिस्टम को खतम किया जा रहा है जान बूज के खतम किया जा रहा है और इसलिए खतम किया जा रहा है ताकि आदमी मजबूरी में प्राइवेट स्कूल अस्पतालों में प्राइवेट डॉक्टरों के पास जाने के लिए मजबूर हो और प्राइवेट अस्पताल इतने महंगे हो गए कि अगर एक कोई बड़ी बिमारी किसी के हो जाए तो पूरी जमीन जेवर सब भिक जाते हैं आदमी करजे में आ जाता है और कई किसान इस वज़े से मौत कर अब सुईसाइड कर लेते हैं क्योंकि उनके पास बिमारी का इलाज करने के लिए पैसे नहीं होते दिल्ली में हमने ये विवस्था की कि दिल्ली में सरकारी अस्पतालों को पहले हमने शांदार बनाया महला क्लिनिक को शानदार बनाया और फिर हमने कहा कि दिल्ली के दो करोड लोग चाहे कोई अमीर हो चाहे गरीब हो चाहे इस जातका हो चाहे उस जातका हो चाहे आदमी हो औरत हो इस धरम को उस धरम को दो करोड लोगों को सब को पूरा इलाज मुफ्त होगा सारी दवाईया, सारे टेस्ट, सारे ओपरेशन सब कुछ मुफ्त कर दिया हमने दिल्ली के जनता के लिए सो पहली गारंटी स्वास्त में मेरी ये है गुजरात के हर व्यक्ति, गुजरात में रहने वाले हर व्यक्ति का पूरा इलाज मुफ्त होगा और अच्छा होगा मुफ्त का मतलब यह नहीं कि सरकारी अस्पताल इतने खराब होंगे कि आप जाना ना चाहें, तो मुफ्त होगा और अच्छा होगा दूसरी गारंटी सारी दवाईयां सारे टेस्ट सारा इलाज सारा ओपरेशन अमीरों का भी गरीबों का भी सबका मुफ्त होगा अमीर प्राइवेट में जाना चाहें उनकी मरजी है लेकिन उनकिसी से ये नहीं पूछा जाएगा बीपिल कार्ड दिखाओ जो सरकारी अस्पताल में जाएगा उसका इलाज मुफ्त होगा तीसरी चीज जैसे दिली में महला क्लिनिक बनाए हैं हर गाउं के अंदर गाउं का क्लिनिक खोला जाएगा और शेरों में हर वाड के अंदर एक क्लिनिक खोला जाएगा तो जितनी चोटी मोटी बिमारी हैं, खासी जुखाम बुखार, उसके लिए आप महला क्लिनिक में जाओ, आपको बड़े अस्पताल में जाने की जूटनी है, एर कंडिशन्ड है, सारे के सारे शांदार हैं, वहाँ पे आप जा सकते हो, चौती चीज, जितने सरकारी अस्पत जालेगी, वो भी खोलेंगे, ऐसा नहीं होना चाहिए कि हम कहते हैं, मुफ्त होगा और इलाज होई ना, इलाज शांदार होगा, अच्छा होगा, और आखरी चीज, दिल्ली में हमने एक स्कीम बनाई है, अगर किसी का भी एक्सिडेंट होता है, उसका पूरा इलाज हम मु जार लोगों की हम जान बचा चुके हैं, इस स्कीम के तहरत, क्योंकि एक्सिडेंट होता है, कोई उसको ठाके ने ले जाता है, उसे लगता है, मैं अस्पताल ले गया, तो मेरे पनले पड़ जाएगा, हमने का आप अस्पताल ले जाओ, उसका सारा खर्चा हम देंगे, बस अस्पताल में ले जाके उसको अड्मिट करा दो, तो ये पांच गारंटी आज मैं स्वास्त के क्षेतर में दे रहा हूँ, एक दो चीज़े और बात करना चाता हूँ, अभी थोड़े दिन पहले में आया था, लगबग महीना डेड़ महीना पहले, तो कई सारे पूर्व से एक सर्विसमें धरने पे प्रदर्शन पे बैठे हुए थे, तो उनकी एक डिमांड ये थी कि जो गुजरात का रहने वाला व्यक्ती सेना में शहीद हो जाता है बॉर्डर पे, तो उसको उचित मुआफ़जा नहीं मिलता, दिल्ली में हम लोग, दिल्ली का रहने वाला ने एलान किया था कि हमारी सरकार बनेगी, तो हम उनको एक करोड रुपे देंगे, मुझे बेहत खुशी है कि कल गुजरात सरकार ने एलान किया है कि वो भी अपने पूर्व सेने कोई भी शहीद होगा तो उसको एक करोड रुपे की राशी देगी, मैं इसके लिए गुज पुलिस भी अपनी जान जोखिंग में डालके उनको बचाती है, तो अगर कोई पुलिस वाला भी किसी ऑपरेशन में शहीद हो जाता है, उसके परिवार को भी मैं खुद उनके घर जाके एक करोड का चेक देगे आता हूँ, तो गुजरात पुलिस के भी करमचारियों को इ शामिल किया जाए, एक करोड रुपे वाली स्कीम के अंदर कि अगर गुजरात पुलिस का भी कोई वेक्टी शहीद होता है, तो उसको भी एक करोड मिलेगा, दूसरी चीज, यह मैं नहीं कह रहा है, यह जो एक करोड इनोंने अलान किया है, इन लोगों की मन्शा नहीं है क करने की, तीन महीने बाद चुनावें, इसलिए कर रहे हैं, क्योंकि बाकी किसी भी राज्य में नहीं किया, इनोंने बीजेपी वालोंने, मध्यपरदेश में भी नहीं किया, हिमाचल में भी नहीं किया, यूपी में नहीं, गुजरात में किया, क्योंकि तीन महीने बाद च अगले दस दिन के अंदर पिछले पान साल में जितने भी शहीद हुएं लोग उनको सबको एक एक करोड रुपे की राशी दी जाए ताकि जंता को भरोसा होगे कि आप देंगे आप जूटा एलान नहीं कर रहे और अगर अग गुजरात सरकार नहीं देती तो हमारी सरकार बन की स्टेट ट्रांसपोर्ट के जो एंप्लॉईज हैं स्टेट ट्रांसपोर्ट में जो काम करने वाले उनकी तनका बहुत कम है जो कच्छे करमचारी हैं उनकी तनका बहुत कम है वो प्रोटेस्ट कर रहे हैं वो बहुत ज़्यादा कंड़क्टर हैं ड्राइवर हैं वो गुजरात सरकार के स्टेट ट्रांस्पोर्ट डिपार्टमेंट के सभी ड्राइवर्स, कंड़क्टर्स और दूसरे करमचारियों से उनसे निवेदन करता हूँ कि जब आप बसों में चल रहे होते हैं, एक एक यात्री को बोलो कि अब बदलाव चाहिए गुजरात को, अब ब पड़ेों के सामने बोलो कि इस बर जाड़ों पे वोट डालनी है, आपका काम करने के जिम्मेदारी मेरी आपके तंखा एक महीने के नदर रम बढ़ा देंगे, थैंक यू, कोई कुश्टन से निदर बताईए हैं, तो बताईए हैं, मेरे लिए भी बहुँ शॉकिंग था क मेरे पास मेसेज आया कि दो मेसेज थे, दो पार्ट थे उस मेसेज के, कि एक तो आपके खिलाफ जितने EDK, CBI के के केस चल रहे हैं, इनको सब को खत्म कर दिया जाएगा, और दूसरा है कि आप BJP जोइन करके, पार्टी तोड़के BJP जोइन कर लीजे और हम आपको CM बना द वहाँ पे, दिल्ली में, भारती जन्ता पार्टी में, तो मैंने कहा भई, ये CBI, ED, जितने केस चल रहे हैं, इनकी सच्चाईतों मैं जानता हूँ, क्योंकि ये सारे केस फरजी हैं, मैं एक इमानदार आदमी हूँ, इनफेक्ट मैं अरविंद केजरिवाल जी की टीम में इनकी सच्चाईतों मैं एक इमानदार आदमी हूँ, मैंने अब तक सारा काम इमानदारी से किया है, तो इन फरजी केस में कोई दम नहीं है, आप इनकी धमकियां तो नहीं दे सकते हैं मुझकों, इन से नहीं डरा सकते हैं, और रही CM कैंड़िडेट बनाने की बात, CM बनान यहां राजनिती में CM बनने के ख्वाब लेके नहीं आया, मैं जो ख्वाब लेके आया हूँ, वो यह है कि दिल्ली के हर बच्चे को शांदार एजूकेशन मिले, और आज मैं काम कर रहा हूँ कि देश के हर बच्चे को शांदार एजूकेशन मिले, वो चाहे गरीब का बच को वहां ले जा सकता हो जहां से हमारे देश के हर बच्चे को शांदार एजुकेशन मिले तुम्हें ये भी आप भूल जाओ कि मैं किसी सीम कंडिडेट बनने के रसीम बनने के चक्कर में हूँ मैं तो अरविन जी के साथ हूँ अरविन जी मेरे राजनितिक गुरू है उन्ही के मारकदर्शन में उन्ही के आदेशों पर उन्ही के डाइरेक्शन्स में दिली में काम किया है और राजनिति में काम किया है दिखिए जो लोग जिन्होंने मुझे मैसेज दिया उन्होंने मुझे कहा कि वेश्ट पंगाल में शुबेंदू अधिकारी जी को हमने ही जोइन कराया था असम में हेमंद शर्मा जी को हमने ही जोइन कराया था फिर नरायन राने जी से लेके और जो और जोइनिंग उन्होंने कराई है तो उन्होंने कहा कि हम पे आप भरोसा रखिए हम लोग इसमें हैं हम ही जोइन कराते हैं जैन्त पंडा जी को भी हमने ही जोइन कराया था तो अब आप पूछ लिजे उन लोगों से उनको किसने जॉइन कराया था वो छोड़ दीजे आप चिंता मत कीजे ये तो ये तो वही लोग बताएंगे ना कि उनको किनों ने जॉइन कराया था मुझे मेरे पास जो लोगा है उनने दावा किया अब पूछ लीजे आप वेश जोड़ी दो सवाल है पहला सवाल ये है कि हर संदी जो हमारे इनके राजयो मंत्री है आपके तो लेकर उनोंने ट्वीट किया है पहले ये तैक हीजिए कि आप खवाजशी की संदाह नहीं ये मारा अबताः हम दोनों पंडी से लेके सरदार पतेल तक सब को अपना गुरू अपने पिता तुले मानता हूं और उनको अपने जीवन का अधर्स मानता हूं पूरे देश में लोग नाराज हैं जिस व्यक्ति को पूरे देश की शिक्षा विवस्था सौंप देनी चाहिए जिस व्यक्ति ने पांच साल के अंदर करिश्मा करके दिखा दिया मौजूदा रवायती पार्टियां सतर साल में जो काम नहीं कर पाई और जिस व्यक्ति ने वो काम करके दिखा दिया कि सरकारी स्कूलों को शानदार बना दिया इस देश के गरीब बच्चों को बविश्य दे दिया उस वक्ति पर CBI की रेड कराते हो तुम लोग शरम नहीं आती तुम लोगों को और फिर ये अनरगल बाते कर रहे हो ऐसे व्यक्ति को तो भारत रतन मिलना चाये पूरे शिक्षा व्यवस्ता प्रधानमंत्री जी को बुलाना चाहिए उनको कहना चाहिए भी जो भी पाटी हो पाटी बाजी करने थोड़ी, देश का विकास करना है, मनीश जी बैठिये हमें बताइए कैसे शिक्षा व्यवस्ता ठीक करें, ये होना चाहिए था, ये जो इस तरह की बाते कर रहे हैं, सारे समाज नराज हैं, राजपूत भी नराज हैं, ब्रामन भी नराज हैं, बनिये भी नराज हैं, स्सी भी नराज हैं, स्टी भी नराज हैं, अमीर भी नराज हैं, गरीब भी नराज हैं, ओर्तों भी नर किसको फायदा होगा हम काम रुकने नहीं देंगे लेकिन थोड़े दिन के लिए बाधा तो पहुंचेगी इससे देश का भला होगा क्या क्या चेंज कर दिया क्या चेंज कर दिया की रेड होने के बाद नहीं किया एक अगस्त को एक अगस्त को किया था उसका कारण है साड़े आठ सो दुकाने खुलने थी दिल्ली के अंदर एक एक करके साड़े साड़े तीन सो दुकाने खुल पाई पांच सो दुकाने नहीं खुल पाई जिस तरह से केंदर सरकार और सारी एजनसी दबाव डाल रही थी हमारे अफसरों के उपर अफसरों ने उस पॉलिसी के तहट नई दुकाने का ठेका करना निलामी करने के लिए मना कर दिया LG का दबाव था, पुलिस का दबाव था, Central agencies का दबाव था वो पॉलिसी बहुत अच्छी है, हम किसी के साथ भी डिबेट करने के लिए तयार है हमारे पास option नहीं थी, अगर हम वो नहीं करते हैं, सारी दुकाने बंद हो जाती हैं और वहाँ पे नकली दारू बिकनी चालो हो जाती हैं, जैसे आज गुजरात के अंदर है इसलिए हम पुरानी वाली पॉलिसी पर चले गए, पुरानी पॉलिसी में सौ कमया हैं लेकिन कम से कम नकली दारू तो नहीं वीह करे मैं बिकनी आइए कि तक को अब कोई लालसा नहीं है जैसा मनीज़ जी ने का यह सीम बनने नहीं आया और मैं भी PM बनने नहीं आया, हमारा एक ही सपना है, 75 साल हो गए हमारे देश को, अभी तक हमारा देश पिछड़ा क्यों रह गया, हमारे बाद जो देश आजाद हुए वो हमसे आगे चले गया, सिंगापूर आगे चला गया, जपान आगे चला गया, जपान तहस नहस हो गया है, वो नेता और पार्टियां नहीं कर सकते, आप सब लोगों के साथ मिलके, 130 करोड़ लोगों को एक साथ मिलाके, और इस देश को नंबर वन बनाएंगे, तो क्या यहां भी लीकर मुट करेंगे, नहीं बिलकुल नहीं करेंगे, हम जो पॉलिसी आज नशाबंदी की चल र हम अपनी पार्टी को गैर कानूनी शराब बेच के नहीं चलाएंगे. नहीं, मैं समझा नहीं. वो ये कराते हैं न, दूसरी पार्टी वाले. दूसरी पार्टी वाले सब कुछ कर सकते हैं. गुजरात के लोग नहीं करेंगे ये. दूसरी पार्टी वाले करेंगे. गुजरात के लोग बिलकुल नहीं, गुजरात के लोग अब हमें प्यार करते हैं. गुजरात के लोग इनके 27 साल के शासन से तंग आ चुके हैं अच्छा आप एक छोटी सी चीज बताओ कोई आदमी अगर आपके बच्चों को अच्छी शिक्षा देता है आप उसे प्यार करोगे कि नहीं करोगे करोगे कोई अगर आपके परिवार का अच्छा इलाज करा देता है आप उसे प्यार करोगे कि नहीं करोगे कोई कहता है मैं आपको 24 घंटे बिचली दूँगा मुफ्त बिचली दूँगा ये तो करते नहीं है सब मैं करता हूँ तो मेरे से क्यों नहीं प्यार करेंगे गुजरात के लोग यार वो तो आरोप लगाते रहेंगे उनको मत सुनिया आप गुजरात के जंता को सुनिये गुजरात आज ये सारा मैं आप शेक पूछता हूं प्रशन ये सारा रेड वेड अब अचानक क्यों चालू हो गई इसको गिरफ़तार कर लिया एक और कल केस एक और रजिस्टर कर दिया भी तो बहुत गिरफ़तारिया होंगी ये सब गुजरात के चुनाव के विज़ए से दिसंबर में खतम हो जाएगा दिसंबर तक हो रहा है बस ये दिसंबर तक चुनाव हो जाएगा गुजरात का गुजरात में भारते जंता पार्टी की जमीन खिसक रही है इनका 27 साल का शासन खिसक रहा है अभी मनीश भी गिरफतार होंगे और भी कई हो सकता है अगर आपने हमारा अभी तक चैनल सबस्क्राइब नहीं किया है तो किरिपया चैनल सबस्क्राइब कर लें लाइक करें, सेर करें, कमेंट करें तो मिलते हैं फिर किसी और खबरों के साथ नमस्कार